नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। कर्नाटक में कांग्रेस जीत गई, 135 सीटें उसे मिली है, बीजेपी पैंसठ पे सिमट गई। इसके बाद उसके सामने चुनौती है सीएम चुनने की, क्योंकि प्रदेश अध्यक्ष D K Shivakumar और पूर्व मुख्यमंत्री सिद्धारमैया में कड़ी टक्कर है। दोनों अपने कदम पीछे खींचने को तैयार नहीं हैं। सिद्धारमैया मुख्यमंत्री रह चुके हैं और D K Shivakumar ने संघर्ष किया है, उन्हीं के नेतृत्व में ये जीत मिली है। लिहाजा कह रहे हैं कि अब उनका हक मिलना चाहिए। सीधे उन्होंने कोई बयान नहीं दिया है, लेकिन बेंगलुरु में जो भी गतिविधियां चल रही है, जिस तरीके से उनके समर्थक आज उनके Birthday पर उन्हें सीएम बनाने की मांग कर रहे हैं, बैनर और पोस्टर लग रहे हैं, उससे साफ है कि D K Shivakumar के मन में कुछ तो चल रहा है। बात सिर्फ इतनी ही नहीं है, उन्होंने आज शांग्रीला होटल में विधायकों से मुलाकात की। कहा जा रहा है कि उनके समर्थक पचहत्तर विधायक हैं और दबाव बनाया जा रहा है केंद्रीय नेतृत्व पे कि Birthday के दिन गिफ्ट दे दीजिए, नहीं तो। सबसे पहले ये वीडियो देखिए। देखा आपने किस तरीके से विधायक होटल पहुंच रहे हैं, D K Shivakumar मिल रहे हैं। ये साफ साफ संकेत है। राजनीतिक संदेश देने के लिए, केंद्रीय नेतृत्व पे दबाव बनाने के लिए कई बार नेता ऐसा आयोजन करते हैं। कल विधायक दल की बैठक हुई थी जिसमें कि नेता विधायक दल का चुनाव नहीं हो सका, सब कुछ अध्यक्ष mallikarjun kharge पे छोड़ दिया गया। अब उन्हीं को फैसला लेना है। स्वाभाविक सी बात है कि वो जो भी फैसला लेंगे दस जनपद यानी गांधी परिवार से विचार विमर्श के बाद ही लेंगे। उससे पहले D K Shivakumar की अलग-अलग मीटिंग्स क्या कहती है, बहुत कुछ कह रही है। यदि बात करें सिद्धारमैया की, तो उनके बेटे ने पहले ही सीएम पद की दावेदारी ठोक दी है कि उन्हीं के नेतृत्व में या उन्हीं के रणनीति से जो बनाई गई रणनीति सफलता मिली है, लिहाजा सिद्धारमैया का मुख्यमंत्री पद पर दावेदारी है। क्या D K Shivakumar deputy chief minister? बिल्कुल नहीं। उधर से स्पष्ट किया जा चुका है कि सीएम से कम पे समझौता नहीं। अब यदि यहाँ पे दोनों में लड़ाई होती है तो क्या तीसरे की लॉटरी निकल सकती है? क्योंकि जी परमेश्वर और पाटिल का भी नाम आ रहा है। देखने वाली बात यह है कि कांग्रेस नेतृत्व क्या फैसला करता है। बेंगलुरु में गतिविधियां बहुत तेज चल रही है, क्लियर कट कांग्रेस के पास मेजॉरिटी है और यदि सीएम चुनने में देरी होती है तो स्वाभाविक सी बात है कि अंदर खाने कुछ तो चल रहा है। इस पूरे घटनाक्रम पे हमारी नज़र है, जैसे ही अपडेट मिलेगा आपसे साझा करेंगे। रहिए बेखबर, देखते रहिए InKhabar. Thank you.